हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब लोग। सो फाइनली फ्रेंड्स, मैं आशा करता हूँ सब लोग अच्छे ही होंगे। सो फाइनली फ्रेंड्स, मैं Surjeet आपके लिए एक वीडियो लेके आया हूँ। इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा, बताऊंगा, सिखाऊंगा Colarge कैसे बनते हैं। सो फ्रेंड्स, ये ऑलरेडी हमने Colarge बना दिया है। इस Colarge को बनाने के लिए जो हम मोल्डिंग यूज़ करेंगे वो मैं आपको पहले दिखा देता हूँ। सो फाइनली फ्रेंड्स, ये देखिए, इस मोल्डिंग से हमने अपने इस Colarge को बनाया है। सो फाइनली ये मोल्डिंग जो है इसके बारे में आपको बता देता हूँ। ये एक तरफ से थिन है और एक तरफ से हैवी है। सो, इस तरह की मोल्डिंग, ये इसका जो कलर है, इसका कलर ब्राउन है। इस मोल्डिंग को हम यूज़ करेंगे अपने Colarge के अंदर। सो फाइनली फ्रेंड्स, पहले मैं आपको एक Colarge दिखा देता हूँ जो हमने इसको प्रॉपर बनाया है। सो फाइनली फ्रेंड्स, ये देखिए, ये हमने Colarge अपना बनाया है इसी सेम मोल्डिंग से जो मैंने आपको सीन कराया। ये मोल्डिंग से हमने अपने Colarge को बनाया है। इस Colarge के अंदर जो साइजेस हैं वो मैं आपको एक बार एक्सप्लेन कर देता हूँ। ये जो आप साइज देख रहे हैं हाइट में और ये वाला, ये दो जो साइजेस हैं इनका डायमेंशन है फोर बाई सिक्स इंच। और ये जो दो सेंटर वाले आप दो साइज आप देख रहे हैं इनका डायमेंशन साइज है फाइव बाई फाइव इंच। और जो ये वाले दो कॉर्नर्स हैं इनके अंदर जो हमारा साइजेस है वो सिक्स बाई फोर इंच का है, जो कि हमने वाइड में यूज़ किया है। ये दो साइजेस हमने हाइट में यूज़ किए, ये दो साइजेस हमने वाइड में यूज़ किए और ये दो साइजेस हमने फाइव बाई फाइव इंच में यूज़ किए। सो, हमने जो इसको असेंबल किया अपने Colarge को असेंबल करने के लिए जिन जिन टूल्स का हमने यूज़ किया है वो भी मैं एक बार आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ, और इसको कैसे हमने बनाया है वो भी मैं एक बार आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। सो फाइनली फ्रेंड्स, इसको जो बनाने के लिए हमने एक प्रॉपर मॉड्यूल्स, जैसे कि हमारे जो मॉड्यूल्स बनते हैं, हमारे जो ग्लास फ्रेम बनते हैं, उन ग्लास फ्रेम को ही हमने इसके अंदर बनाया है। उनको हमने असेंबल किया है, हमने इनको कंबाइन किया है with the help of nail gun machine. Nail gun machine की हेल्प से हमने इनको असेंबल किया है। मैं एक बार आपको ये नेल्स लगाकर भी दिखा देता हूँ कि ये वर्किंग कैसे करता है। सो फाइनली फ्रेंड्स, मैं एक एक नेल्स लगा देता हूँ इसके अंदर।
सो फाइनली फ्रेंड्स, जैसा कि आपने देखा, मैंने हर एक जॉइंट पे अपनी नेल गन की मदद से एक एक नेल्स और ऐड ऑन कर दी है। हालांकि वे पहले से ही असेंबल हो चुका था, हमने जब इसको बनाया ये प्रॉपर असेंबल हो चुका था, और जो एक एक और नेल्स लगाई है उसकी हेल्प से ये और भी ज़्यादा असेंबल होने के बाद मतलब और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो चुका है, और भी ज़्यादा मतलब ये लगाओ कि इसकी एक्सेसिबिलिटी है वो भी और ज़्यादा बढ़ गई है। और इसके बाद जो हमने इसके अंदर यूज़ किया है, जो मटेरियल हमने यूज़ किया है फ्रेम्स, इन फ्रेम्स के अंदर, वो भी मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। इसके अंदर मैंने ग्लास का यूज़ किया फ्रेंड्स। अगर कोई भाई इंटरेस्टेड है ग्लास ना लगाकर एक्रेलिक शीट आप यूज़ करना चाहो तो वो भी आप इसके अंदर ऐड ऑन कर सकते हो, लगा सकते हो। और इसके बाद मैंने प्रिंट यूज़ किया और उसके बाद जो लास्ट में हमने माउंट शीट इसके अंदर यूज़ की है, माउंट पेपर की जो हार्ड शीट आती है वो इसके अंदर हमने बैक सपोर्ट के लिए यूज़ की है। So finally friends, after that combination आपको हमारा ये फ्रेम कैसा लगा कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर से ज़रूर कीजिए, और आप हमारी वीडियोज़ को ऐसे ही लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you for watching, have a nice day.